अब कोई भी व्यक्ति है ना, मान लेते हैं पति जो है वो दो शादी कर लिया, पहली पत्नी है और दूसरी पत्नी भी है, है ना, दूसरी पत्नी है। अब यहां पर इससे दो बच्चा है और इससे तीन बच्चा है, लेकिन इस पति की अगर मान लेते हैं पहली पत्नी की अगर मृत्यु हो जाती है तो बिना तलाक का ये शादी हुआ है, तो एक तो सबसे पहले यहां पर दूसरी पत्नी का जो अधिकार है ना, ये जीरो है, कुछ नहीं, कुछ नहीं है अधिकार दूसरी पत्नी का। लेकिन दूसरी पत्नी का मतलब कानूनी अधिकार की अगर जब बात करेंगे, मेंटेनेंस की बात करेंगे, बहुत तरह के सवाल है, तो वो जो है जीरो है, नहीं होगा। इसलिए कि अगर मान लेते हैं कोई भी व्यक्ति बिना तलाक के दूसरी शादी अगर करता है तो दूसरी शादी शून्य माना जाता है। पहली पत्नी जो है उसका ही अधिकार रहेगा, अब उसके साथ वो रहे चाहे नहीं रहे। सवाल उठता है कि यहां पर कि जो उनके बच्चे हैं, दूसरी पत्नी के जो बच्चे हैं, तो दूसरी पत्नी के जो बच्चे हैं वो अपने पिता के जो है संपत्ति के उत्तराधिकारी हैं, लेकिन पहली पत्नी के जो बच्चे हैं वो भी अपने पिता के संपत्ति के उत्तराधिकारी हैं। अब सवाल उठता है कि जो संपत्ति होगा वो किस पर, मान लेते हैं पति की मृत्यु हो जाती है और पति भी जो है, पति के हिस्से की जो संपत्ति है तो वो पहली पत्नी को प्राप्त होगा, ये बात समझ लें। और पहली पत्नी के जो बच्चे हैं वो परिवार के उत्तराधिकारी हैं, उसका कानूनी हक है और वो अपना कानूनी हक जो है कानूनी तरीके से भी प्राप्त कर सकता है। दूसरी पत्नी के जो बच्चे हैं उसका भी कानूनी अधिकार है, वो भी अपना अधिकार का दावा कोर्ट में करके संपत्ति पे हक जो है वो प्राप्त कर सकता है। तो ये है जो एक तरह से जो हिंदू महिला है उसके लिए ये कानून है। अब यहाँ पर आ, सवाल है कि मैं बहुत वीडियो ढूंढ रहा था, लेकिन आपका मुझे एक वीडियो मिला, सेक्शन 15 के अनुसार हिंदू महिला की मृत्यु के बाद उसके पति भी वारिस होता है। लेकिन मैं यह जानना चाहता हूं अगर महिला के पति उसके जीवित रहते हुए बिना तलाक लिए दूसरी शादी अगर कर ली है तो ऐसी परिस्थिति में पहली महिला की मृत्यु के बाद उसके संपत्ति वारिस का हक, हाँ बिल्कुल जो है वारिस का जो हक है वो मिलेगा। खास करके अगर पैतृक संपत्ति है तो महिला एक तरह से जीवित हो या महिला की मृत्यु हो गई है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर उस व्यक्ति के पास जो संपत्ति है वो उनके पूर्वज की संपत्ति है तो कभी भी वो कानूनी अधिकार जो है उनके जो बच्चे हैं वो प्राप्त कर सकता है। ठीक है, तो अगर मान लेते हैं जो दूसरी पत्नी है, अब पत, जो है पति दोनों पत्नियों के साथ रहता है तो उससे कोई फर्क नहीं है। यहाँ पर अगर जो अधिकार होगा, जो कानूनी अधिकार होगा वो पहली पत्नी का ही होगा।
सवाल है मालिकाना हक का प्रूफ, सवाल है मालिकाना हक का प्रूफ के लिए बिजली का बिल व जमीन का टैक्स भरते रहें और उसका बिल जो है रखा करें, राशन कार्ड जो है बनवा रखें, म, जो है मतदान करते रहें, आखिर जो है पॉसिबल हो तो मतना मतदान का भी प्रूफ रखा करें, ठीक है। देखें बिल्कुल जो भी है ना कि मालिकाना हक, अगर मान लेते हैं आपका जमीन पर कब्जा है, आप मालिकाना हक का दावा अगर करते हैं कि आप एक तरह से दावा पेश करते हैं कि आप संपत्ति के मालिक होंगे, तो आपके पास जो बिजली का बिल है ना वो होना चाहिए। जो बिजली का बिल है है ना, वो बिल तो आपके पास होना चाहिए, और राशन कार्ड जो भी है, आप उस, आपको तो ये प्रूफ दिखाना होगा ना कि आप लंबे समय से इस घर में रह रहे हैं, आप बारह साल से अधिक समय से इस घर में रह रहे हैं, तो वो प्रूफ तो आपको दिखाना पड़ेगा। और उसके लिए जो है आप दिखाने के लिए जितना पॉसिबल हो सके आप सबूत इकट्ठा कर सकते हैं। मेरे पास है मेरे पापा के नाम के प्लॉट पे, पेपर उन्नीस सौ छियासी का जो है शायद यही डेट है, पर जिसने जो है यहाँ पर सेल किया था जो उनसे भी वो प्लॉट किसी जो है और को जो है सेल कर दिया, जिस पर अब एक जो है घर बना है, है ना। सेल जो है करने वाले की डेथ हो चुकी है, है ना, कुछ हो सकता है क्या? देखें अगर मान लेते हैं जो आपके एक तरह से पापा के नाम का जो जमीन है, पापा का नाम का जमीन है, लेकिन देखें पापा के नाम से जमीन है, पापा भी अगर मान लेते हैं किसी से वो जमीन खरीदे हैं, तो एक बार जो कागजात आपके आपके हाथ अगर ओरिजिनल कागजात है तो अगर मान लेते हैं किसी को जो है कोई सेल कर दिया नहीं कर दिया, उसे कोई लेना देना नहीं, उसमें वो संपत्ति उससे कोई लेना देना नहीं है, है ना। कौन किया, अब कोई गलती किया तो उसमें क्या कर सकते हैं, संपत्ति का असली मालिक वही होगा जिसका पहले रजिस्ट्री हुआ है, ठीक है। अब से वाले की डेट हो चुकी है तो उसके जो उत्तराधिकारी हैं उस वो जो है या परिवार में जो भी उसके उत्तराधिकारी होंगे, है ना। आपका अगर मान लेते हैं कोई गलती किया है, कोई एक तरह से फ्रॉड किया है, तो आप उसके परिवार के जो सदस्य हैं, हो सकता है आपको कभी दिक्कत आए तो जो परिवार के सदस्य हैं आप उस पर दावा कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर सवाल है कि सेल जो कर दिया है जिसपे कि एक अब घर बना है, है ना, अब है कि आ, करने वाले की भी डेथ हो चुकी है, लेकिन अगर पापा के नाम से प्लॉट का पेपर मिलता है तो आप सिविल कोर्ट में जो है, है ना, टाइटल सूट का दावा कर सकते हैं। मतलब आप अपना मालिकाना हक का दावा, इसलिए कि आपके पिता का नाम का पेपर है, पिता का नाम का पेपर है तो आप उसको पहले वेरीफाई करवा लेंगे, अगर वो सही पाया जाता है तो आप अपना दावा पेश कर सकते हैं।
सवाल है कि सर हम छः साल पहले ज़मीन लिखवाए थे और वह अब जो है घर बनाया यहाँ यहाँ पर बनवाया यहाँ पर था, सरकारी लोग जो है रोक रहे हैं, जिससे कि यहाँ पर और कुछ लोग जो कि जो है हमारा सभी कागज़ सही है और पूरा है, फिर भी सर कुछ उपाय बताएं यहाँ पर। देखें, अगर मान लेते हैं छः साल पहले आप ज़मीन लिखवाए हैं, घर बनवाए बनवाए थे, जो भी है, अब जब आप यहाँ पर अगर इस प्रकार का समस्या उत्पन्न हो रहा है तो आप एसडीओ एसडीएम के पास जो है एक आवेदन दें कि आपके साथ जो है आपका सारा कागजात सही होने के बावजूद जो है आप पर जो है एक तरह से रोक लगाने का क्या कारण है, जबकि आपने छः साल पहले ज़मीन लिखाया है और आपका दाखिल खारिज म्यूटेशन सारा कुछ हो चुका है, और फिर भी एक तरह से क्यों आपका रोक लगाया जा रहा है जबकि आप उस पर घर बनवाए भी हैं। ठीक है, तो जो भी समस्या है एक बार वहाँ पर ज़रूर आवेदन करें और जो भी आपको उसमें जो एक तरह से बाधा उत्पन्न कर बाधा उत्पन्न कर रहे हैं उन उसकी शिकायत आप एसडीएम के पास जो है ज़रूर करें। सवाल है सर मेरे ज़मीन पे मेरे पड़ोसी घर बना लिया है, कागज मेरे पास यहाँ पर है, रसीद भी जो है कटता है, थाना जो सीओ कुछ नहीं कर रहे हैं, क्या करें हमें बताएं सर प्लीज। देखिए, पड़ोसी अगर मान लेते हैं आपके ज़मीन पर घर बना लिया है तो रसीद भी सारा आपका कटता है, सीओ कुछ नहीं कर रहे हैं, तो आप तो फिर आप मान लेते हैं घर अगर बना लिया है, मेन सबसे बड़ा सवाल यही है कि अगर मकान जो है ना, वो मकान अगर बना लिया है ना, बना लिया है तो उस केस में जो है ना आप आप सिविल कोर्ट चले जाएं, वो ज़्यादा सही रहेगा कि अब आपको मकान को तोड़ना है, हटाना है, अब कोई अधिकारी के पास आप जाएंगे भी तो मकान हटाने का, मकान तोड़ने का हो सकता है कि आदेश आपको ना दिया जाए, तो इसलिए बेहतर विकल्प यही है कि अगर ऐसा कोई किया है तो आप जो है सिविल कोर्ट का सहारा लें, आप सिविल कोर्ट चले जाएं। सवाल है कि अगर आ, मकान पर जो है पंद्रह सी चल रहा है और पंद्रह सी के चलने के दौरान जो है एसडीएम मकान तोड़ने का आदेश अगर पैसा के बल पे दे दिया है तो कैसे रोकें? देखें, अगर एसडीएम का आदेश हो गया है ना, आदेश अगर हो गया है तो आप जो है सबसे पहले आप सिविल कोर्ट में जो है है ना केस फाइल करेंगे, एक वकील से बात कर लें, है ना, और सिविल कोर्ट में केस फाइल करें कि ऐसा ऐसा एसडीएम का आदेश हुआ है, और सिविल कोर्ट में जब केस फाइल करें तो उसका एक नकल जो है आप एक तरह से जो फाइल करेंगे वकील के माध्यम से आप उनको बताएंगे कि वो एसडीएम को भी एक तरह से रिपोर्ट कर देंगे कि उनका जो आदेश हुआ है उसके अगेंस्ट जो है वो अब सिविल कोर्ट गए हैं, अब मामला को आप आगे ले जा रहे हैं। इसलिए कि देखें, मकान तोड़ने का अगर आदेश दे दिया गया और गलत तरीके से अगर दे दिया गया है, ठीक है, तो फिर तो वहाँ पर जो है जो विकल्प बचता है एक तरह से कि आपके पास वो सिविल कोर्ट आप जा सकते हैं। अब जाएंगे सिविल कोर्ट का, जब मामला सिविल कोर्ट में चला जाएगा तो फिर एसडीएम का आदेश जो है फिलहाल जब तक सिविल कोर्ट का फैसला नहीं आ जाएगा वो, और जो सिविल कोर्ट का फैसला होगा फिर वही मान्य होगा। ठीक है। देखिए, कोई भी जब आदेश होता है, कोई भी फैसला होता है तो आप उसके आगे जा सकते हैं। अब अगर आप उससे संतुष्ट नहीं है, आप उस फैसले को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो लोगों के पास विकल्प है। मान लेते हैं किसी की जमानत कहीं होती है, अब जमानत एक जगह से अगर मान लेते हैं रद्द कर दिया जाता है तो लोग हाई कोर्ट जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। तो वहाँ अगर मान लेते हैं एक जगह से उनको निराशा मिली तो उसके ऊपर वो जा सकते हैं। तो हर केस में लगभग जो है ये है कि अगर आप एक एक जगह से संतुष्ट नहीं है, आपको लग रहा है कि आप यहाँ पर जो है आ, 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 सही फैसला आपके पक्ष में नहीं हुआ, तो आप आगे जा सकते हैं। सवाल है कि सर नाना नानी की जमीन है और बोल यहाँ पर जो है ना अभी जिंदा है और मेरी मामी की जो है मृत्यु हो गई है, तो प्रॉपर्टी पर मेरा हक होगा कि नहीं? ठीक है, तो देखें अगर मान लेते नाना अगर मान लेते नाना नानी की अगर आपका जमीन है ना, नाना और नानी की जमीन है, और तो इसमें जो आपकी माँ है तो माँ तो परिवार के उत्तराधिकारी हैं, तो उनका तो हक बनता ही है। और मेरी मामी की अगर मृत्यु हो गई है तो मामी के अगर बच्चे हैं तो बच्चे भी उत्तराधिकारी होंगे। तो प्रॉपर्टी पर बिल्कुल देखें कानूनी हक तो अगर मान लेते हैं उत्तराधिकारी अब कोई नहीं है तो आपकी माँ होगी, लेकिन आपकी माँ जो है उस परिवार का हिस्सेदार भी है। माँ का अगर कोई भाई है तो वो भी परिवार का हिस्सेदार है, उनका भी कानूनी हक है। तो नाना नानी का जो भी संपत्ति है उसमें जो उनके बच्चे हैं, वो बेटा हो बेटी हो, उसका अधिकार होता है। तो आपकी माँ का अधिकार होगा, तो जो माँ का शेयर है, जो माँ का हक है, तो आपका भी हक कानूनी हक बनता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देखना है सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले।